Hello students, स्वागत है आपका इस क्लास में, जिसमें आप पढ़ने वाले हैं क्लास फाइव की संस्कृत की बुक अर्थात संस्कृत सुबोध की किताब, जिसका चैप्टर पढ़ने वाले हैं आज ट्वेल्थ द्वादश पाठ। इससे पहले कि हमने इसके वन से लेकर इलेवन चैप्टर तक रीड करा दी आपको, उनकी लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और आज बारहवें चैप्टर में पढ़ाने वाले हैं सिद्धार्थ अर्थात गौतम बुद्ध के बारे में। अक्सर किसी भी किताब में आप पढ़ेंगे, संस्कृत की किताब खास तौर से, और जो महापुरुषों वाली किताब एक आती है आपकी नैतिक शिक्षा जिसको बोलते हैं जूनियर सेक्शन में, उनमें गौतम बुद्ध का चैप्टर जरूर ही जरूर दिया जाता है। और जो भी संस्कृत की किताबें आप पढ़ेंगे जो जूनियर सेक्शन की हों या प्राइमरी लेवल की हों, उनमें ज़रूर ही सिद्धार्थ का पाठ दिया ही दिया जाता है। तो आइए समझते हैं इसका हिंदी अनुवाद। यहाँ पर कहा गया अस्माकम देशे बहव महापुरुषा अवहन। ठीक, एक एक अर्थ का सम, एक एक शब्द का अर्थ समझते हैं। अस्माकम का मतलब होता हमारा, देशे, देशे का मतलब ये सप्तमी विभक्ति एक वचन है, अधिकरण कारक यानी देश में कहेंगे। बह माने बहुत से, महापुरुषा ये बहुवचन में यानी बहुत से महापुरुष, अवन माने हुए, हमारे देश में बहुत से महापुरुष हुए हैं। तेषु महापुरुषेषु, अब दोनों ही शब्द सप्तमी विभक्ति में यूज हुए हैं, ठीक, और सप्तमी विभक्ति बहुवचन प्रयोग, यानी तेषु माने उनमें से, महापुरुषों से माने महापुरुष, यानी उन महापुरुषों में से गौतम बुद्ध प्रमुख अस्ति, यानी जितने भी महापुरुष हमारे देश में हुए हैं उनमें एक जगह गौतम बुद्ध भी अपनी बनाए हुए हैं, अर्थात जितने महापुरुष हुए उनमें गौतम बुद्ध भी एक हैं। अस जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी वर्षात प्राक कपिल वस्तु नगरस्य लुम्बिनी नाम के स्थाने अवध। तस जन्म मतलब उनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व ऐसे कहा जाता हुआ था। और कहाँ हुआ था? कपिल वस्तु नगरस्य, नगर के, कपिल वस्तु नगरस्य यानी नगर के लुम्बिनी नाम के स्थाने अवध। देखो लुम्बिनी नाम के स्थान, ये दोनों शब्दों में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है एक वचन, और ये कपिल वस्तु नगर से यहाँ षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, और यहाँ संबंध कारक का प्रयोग हुआ क्योंकि यहाँ का कहेंगे और यहाँ कहेंगे मैं, ठीक है। तो इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व लगभग कपिल वस्तु नगर के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। अस्य पितु नाम यानी पाँच सौ तिरसठ ईस्वी कह सकते हैं क्योंकि ईसा पूर्व ऐसा कुछ यहाँ नहीं लिखा है। अस्य पितु नाम शुद्धोदन, इनके पिताजी का नाम शुद्धोदन था। माँ तो चा नाम माया देवी आसित, और इनकी माता जी का नाम माया देवी था। अर्थात इनके पिताजी का नाम शुद्धोदन था और इनकी माता जी का नाम माया देवी था। बाल्यकाले, देखो बाल्यकाले, अब यहाँ भी सप्तमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ, यानी बाल्यकाल से, बचपन से ही अस नाम मतलब बचपन में अस नाम सिद्धार्थ आसीत, जो इनका बचपन का नाम है वो सिद्धार्थ था, इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था। सह बाल्यकालाद यानी बाल्यकाल से ही, एव अति दयालु आसीत, ये बाल्यकाल यानी अपने बचपन से ही बहुत दयालु प्रकृति के व्यक्ति थे, अर्थात किसी से किसी प्रकार की हिंसा, लड़ना झगड़ना जानते ही नहीं थे। तस्य मन क्रीड़ायाम आखेटे च न अव अर्मत। तस्य मन मतलब इनका मन, क्रीड़ायाम आखेटे यानी शिकार खेलने में, क्रीड़ा क्रीड़ायाम आखेटे, आखेटे मतलब सप्तमी विभक्ति एक वचन यानी खेलने में, च न अर्मत इनका मन शिकार खेलने में नहीं लगता था। एकदा Sidharth भ्रमणाय नगरात वही अगच्छत। एकदा माने एक बार, Sidharth उनका नाम है, भ्रमणाय यहाँ भ्रमणाय लिखा हुआ है अर्थात चतुर्थी विभक्ति एक वचन घूमने के लिए, ठीक। तो इसको इसमें संप्रदान कारक है, चतुर्थी विभक्ति एक वचन संप्रदान कारक। नगरात यानी नगर से, अब ये नगरात में कौन सी विभक्ति है, पंचमी विभक्ति एक वचन अपादान कारक, यानी नगर से यानी बाहर किसी से अलग होने के अर्थ में पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो एकदा Sidharth भ्रमणाय घूमने के लिए नगरात बही अगच्छत, नगर से बाहर निकले, ठीक है। नगर से बाहर यानी अपने महल में ही रहते थे, इनकी इतनी देखभाल थी, महल में ही रहते थे। फिर एक बार इनको क्या हुआ, बाहर घूमने के लिए निकले। तत्र सह क्रमेण, तत्र सह माने तब उन्होंने क्या देखा, वहां उन्होंने क्या देखा, क्रमेण क्रमशः कौन कौन, वृद्ध एक बूढ़ा व्यक्ति, एक मृत एक मृत व्यक्ति देखा, एक रोगा अर्थम और एक बीमार व्यक्ति देखा, और एकम सन्यासिन और एक सन्यासी व्यक्ति देखा, जो तपस्वी होते हैं, बाबा बैरागी होते हैं, इनको ये चार लोगों को क्रमशः इन्होंने जब बाहर घूमने के लिए गए, पुरुषा च अपश्यत, इन चार पुरुषों को क्रमशः उन्होंने देखा। किसको किसको, एक बूढ़ा व्यक्ति, एक मृत व्यक्ति, एक रोगी व्यक्ति यानी बीमार, और एक सन्यासी को कहीं तपस्या करते हुए इन्होंने देखा। ऐतान, ऐतान ये बहुवचन है, यानी इन सबको दृष्टवा, ऐतान दृष्टवा मतलब ये सब चीज़ों को देख करके, किनको किनको, वृद्ध है, मृत है, रोगी है, सन्यासी, इन सबको देख करके तस् मनसी वैराग्यम अजायत, इनके मन में भी वैराग्य आ गया। अब ये वैराग्य क्या होता है, एक तरीके से ऐसा मान के चलिएगा कि आपको किसी चीज़ से कोई लेना देना ना हो, अर्थात वैराग्य आ जाना क्या होता है, मोह माया खत्म हो जाना। एकदम इनके मन में भी एकदम वैराग्य आ गया, अरे ये क्या है, ये तो वो चीज़ें हमें आज देखने के लिए मिल रही हैं जो हमने कभी सोची ही नहीं थी, ना हमें कभी किसी ने बताया था। तो इन लोगों को देख करके, क्योंकि उनकी इतनी देखभाल थी, क्योंकि पहले से ही इसको मतलब एक भविष्यवाणी की गई थी कि इनको आप बहुत ही हिसाब से रखेंगे तो ये रह पाएंगे, अन्यथा किसी भी दिन ये घर छोड़ के चले जाएंगे, पहले से ही बता दिया गया था। तो इनके जो माँ बाप थे, राजा थे, तो इनकी बहुत ही ज़्यादा देखभाल इतनी हुई कि इनको बाहर की दुनिया की हवा ही नहीं लग, लगने दी। तो एक बार जब ये बाहर निकले तो ये सब देख करके इनका मन विचलित हो गया। फिर क्या हुआ, सास स्वधर्म पत्नी यानी अपनी धर्म पत्नी, अबोध सुत राहुल, अपना अबोध बालक, छोटा सा लड़का था इनका जिसका नाम था राहुल, राज्यम और अपना राज्य, चा त्यक्ता, त्यक्त्वा यानी त्याग देना, गृहयाद निर्गच्छत, घर से बाहर चले गए, घर छोड़ करके, बच्चे छोड़ करके, पत्नी छोड़ करके और अपना राज छोड़ करके, सब छोड़ करके ये चुपचाप घर से बाहर निकल गए। शाह कठिन तप अक्रोध, और उन्होंने कठिन तपस्या की। तपस प्रभावात सह बुद्ध अवत, अब इनका नाम बाद में जाके बुद्ध पड़ गया कि तपसा प्रभावात, तप के प्रभाव की वजह से इनका नाम क्या हो गया, अब अब इनको बुद्ध कहने लगे। अहिंसा पालनम तस्य प्रमुख शिक्षा आसीत, और अहिंसा ही इनकी प्रमुख शिक्षा, जो भी इनकी शिक्षा है बौद्ध धर्म की शिक्षा, उनमें एक अहिंसा मुख्य शिक्षा है कि आप हिंसक मत बनिएगा, अहिंसा का पालन करिएगा। जनानाम कल्याणाय सह बौद्ध धर्मस्य प्रचारम अकरोत्। अब जनानाम यानी लोगों के कल्याण के लिए, कल्याणाय मतलब कल्याण के लिए, अर्थात चतुर्थी विभक्ति एक वचन संप्रदान कारक। शाह बौद्ध धर्मस्य, बौद्ध धर्मस्य सप्तमी षष्ठी विभक्ति एक वचन, बौद्ध धर्म के काकी के षष्ठी विभक्ति एक वचन संबंध कारक होता है। प्रचारम अकरोत्, लोगों के कल्याण के लिए, जन कल्याण के लिए उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार किया, बौद्ध धर्म को स्वीकार किया। ठीक, तो ये था इसका हिंदी द, हिंदी अर्थ चैप्टर ट्वेल्व का। समझते हैं, छोटी सी एक्सरसाइज है दो मिनट की। ये वर्ड मीनिंग बहम माने बहुत से होते हैं, चैप्टर पढ़ाते वक्त बता दी। अवन माने हुए, अरमत माने लगता था, रोगार्थ माने रोगी व्यक्ति। ठीक, यहाँ लिखा हुआ एक पदेन उत्तर, अर्थात एक पद में यानी एक शब्द में आपको इन सवालों के जवाब लिखने। जैसे एक इन्होंने किया कि बाल्यकाले गौतम बुद्ध से किम नाम आसीत। बाल्यकाल यानी बचपन में गौतम बुद्ध का नाम क्या था, तो यहाँ लिखा है Sidharth. इसी प्रकार से आपको सवालों जवाब देने। Sidharth भ्रमणाय कुत्र अगच्छत, तो Sidharth भ्रमण करने के लिए कहाँ गए, तो आप क्या लिखेंगे इसमें, केवल एक शब्द में लिख दो, बहुत से बहुत अगर हो जाए तो दो। ठीक, तो आप लिख देंगे नगरात भय, नगर से बाहर, नगरात बही, नगर से बाहर गए। कस प्रभावात सा बुद्ध अवत, किसके प्रभाव से वह बुद्ध कहलाए, तो ले देंगे तप शाह, तप के प्रभाव से वह बुद्ध कहलाए, तप शाह। ठीक, एक और क्वेश्चन है, वाक्यानुपूरित वाक्य पूर्ति करिएगा। अस्माकम देशे बह महापुरुषावन, ये उन्होंने कर दिया एक। सा बाल्यकाले एव अति, मतलब बाल्यकाल से हुए कैसे थे, दयालु आसी, तो यहाँ भरेंगे आप दयालु, दयालु आसीत। सह कठिन तपसा अकरोत, उन्होंने कठिन तपस्या की। तो इस प्रकार से चैप्टर विद एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाता। आशा करता हूँ आपने समझा होगा इस क्लास में। तो that's all.